आज वो है Sun TV का हम करीब देख रहे हैं 35-4% की तेजी स्टॉक में देखने को मिल रही है कोटक सेक्योरिटीज ने अपनी रेटिंग अपग्रेड कर दी है क्या वज़ा बताईए मेरे साथ सौमीत सरकार मेरे साथ होगी जुड़ गए है सौमीत क्या रीजन दिये है कोटक में अपग्रेड के Sun TV में हमें एक डबल अपग्रेड देखने को मिला है कोटक सेक्योरिटीज के तरफ से अगर उनका जो रेटिंग है उनके अपग्रेड कर दिया है बाए पे पहले का रेटिंग रेटिंग रेडियूस का था और अगर आप टागेट प्राइस देखेंगे तो वो 540 पे बढ़ा दिया है और पहले का टागेट प्राइस 460 का था तो क्या ट्रिगर्स है कोटक सेक्योरिटीज के सबसे पहला ट्रिगर जो है वो है विवर्शिप गेंस कि पिछले 3-4 quarters में Sun TV के channels में अच्छा viewership gains दिखा है after 5-7 years of losses तो अच्छा कासा viewership gains होने के कारण कोटक ही expect कर रहे है कि आगे जाके जो ad revenue growth होगा वो इंडस्ट्री से in line रहेगा Sun TV के लिए उसके पहले हमें एक below under performance दिख रहा था जो 3 times है पिछले 5-year के cycle के सामने तो इसी दम पे कोटक securities के estimation है कि जो IPL से earnings आएगी Sun TV के लिए वो करीब 270-300 crore rupees के आसपास हो सकता है और यह nearly 3 times है जो पहले earnings थे उनके करीब 100-110 crore annual earnings जो होते थे उसके सामने तो अच्छा कासा IPL earnings second की trigger है और तीसरा trigger है तो valuations अगर आप देखेंगे Sun TV के तो वो काफी cheap है अगर आप पछले 5 साल की forward P देखते है तो वो करीब 15.4 times के आसपास था और current 12-year forward P अगर आप देखेंगे तो 9.3 times के आसपास है उसी के साथ वो यह भी कह रहा है कि जो core TV business है Sun TV का वो सिफ 3 times valued है 522 earnings के सामने जिसमें कोई भी growth नहीं था और आगे जाके जबकि growth होने की expectations है तो एक kind of re-rating देखने को मिल सकता है Sun TV में उसी के साथ कोटक की यह भी expectations है कि जो governance concerns थी Sun TV को लेके जो उन्होंने reduction कर दिया था dividend payout में और earnings call discontinue कर दिया था वो आगे जाके ease off हो सकती है और वो expect कर रहे है कि company अपने dividend payout आगे जाके बढ़ा सकती है पहले उनका dividend payout करीब 50% के आसपास हो सकता था और कोटक की expectations है कि वो level तक यह reach कर सकती है आगे जाके तो इन expectations के दम पे कोटक ने double upgrade किया है Sun TV पे डबल upgrade कोटक की तरफ से यहाँ पर 540 सक के target दिये है यहाँ पर तो यह brokerage report आपके सामने लेकिन कुछ और share भी है जहाँ पर कुछ और brokerages ने अपनी reports निकाली है उसके बाद हम stocks में movement देख रहे हैं अशेशा हमारे साथ अब जुड़ गई है अशेशा बताईए कौन कौन से stocks है focus में आज जी हाँ सबसे पहले CLSA की report आई है दालमिया भारत पर जहाँ उन्होंने खरीदारी की राय बरकरा रखी है 1,800 रुपीज पर शेर का target दिया है उन्होंने कहा कि medium term में कंपणी के prospects काफी अच्छे दिखाई दे रहे है industry consolidation cement sector में हो सकती है first half of this year financial year 23 के first 6 महीनों में काफी headwinds दिखाई दे रहे है लेकिन उसके बावजूद risk reward काफी attractive है और उसी के चलते उन्होंने खरीदारी की राय दी है 1,800 रुपीज पर शेर का target दिया है और stock जैसे कि हम देख सकते है around 8 tenths of a percent का gain दिखा रहा है JSW Steel और Tata Steel पर भी एक note IT credits use की जहां उन्होंने underperform rating दिया है JSW Steel पर और neutral rating दिया है Tata Steel पर याद रखे steel prices हाली में बहुत correct हो चुके थे around 20% का हमने decline देखा है peak से steel prices में और credits use का ऐसा मानना है कि steel prices में और भी ज़्यादा correction देखने को मिल सकता है अभी के लिए credits use इंडिन स्टील सेक्टर पर cautious रहेंगे और उनका मानना है कि domestic steel prices में decline देखने को मिल सकता है गुजरात गैस पर भी एक report आई थी credits use की जहांनोंने underperform का rating दिया है target price दिया है 380 rupees per share का margin expectations कमपनी से अभी भी काफी high है लेकिन downside risk है stock में ऐसा उनका मानना है और उसी के चलते 380 rupees per share का target दिया है जैसे कि आप देख सकते है 2.7% का decline stock में दिखाए दे रहा है बिल्कोल यहां पर under performance की rating और गुजरात का इसकी वज़े से गिरता हुआ दिखाए लेकिन अशेशा